हेलो दोस्तों, welcome to sports venue, welcome to street of cricket. Guys कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे ही होंगे। Cricket एक बहुत ही ज्यादा रोमांचक खेल और इसके रूल्स उससे भी ज्यादा रोमांचक। Cricket के कई ऐसे रूल्स हैं जो बहुत ही कम लोगों को पता है। मैं उनमें से ऐसे ही आपके लिए कुछ पांच रूल लेके आया हूँ जो शायद ही आपको पता हो। तो चलिए बिना किसी देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Rule number one, penalty in cricket. जी हाँ गाइज, फुटबॉल की तरह Cricket में भी पेनल्टीज होती हैं, लेकिन वो फुटबॉल जैसी नहीं होती। Cricket में पेनल्टी तब दी जाती है जब फील्डिंग टीम जानबूझकर पिच को या फिर बॉल को डैमेज पहुंचाती है, या फिर फील्डिंग टीम के किसी इक्विपमेंट को बॉल टच करती है जो उन्होंने नहीं पहना होता। लाइक जैसे फास्ट बॉलर बॉलिंग कर रहा होता है तो विकेट कीपर अमूमन अपना हेलमेट उतार के पीछे रख लेते हैं। अगर उस पीछे रखे हेलमेट को गेंद लग जाए तो बैटिंग टीम को पांच रन पेनल्टी के रूप में दिए जाते हैं। ऐसा ही कुछ हुआ था दो हज़ार सत्रह की चैंपियंस ट्रॉफी में इंडिया वर्सेस बांग्लादेश के मैच, जब धोनी ने बॉल को स्टंप्स की ओर फेंका तब बॉल स्टंप्स की बजाय धोनी के ग्लव पे लग गई, जो कि स्टंप्स के पास पड़ा हुआ था। पेनल्टी का एक रूल और भी है, अगर फील्डिंग टीम जानबूझकर टाइम वेस्ट करती है तो बैटिंग टीम को पांच रन पेनल्टी के रूप में दिए जा सकते हैं। गाइस आपको क्या इस रूल के बारे में पता था? मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले रूल की ओर। Rule number two, no appeal no dismissal. जी गाइस, Cricket का ये रूल बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग और अमेजिंग है। ये रूल लागू होता है फील्डिंग टीम पर। अगर एल बी डब्ल्यू या फिर कॉट बिहाइंड के दौरान फील्डिंग टीम का कोई भी खिलाड़ी अपील नहीं करता है तो बैट्समैन के आउट होने के बावजूद भी उसको not out करार दिया जाता है, क्योंकि किसी ने भी आउट की अपील नहीं की थी। और हाँ, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आप Cricket खेलते दौरान अपील करते हैं या नहीं। Rule number three, time rules. Time is money, और ये रूल Cricket में भी अप्लाई होता है। और ये आपने भी देखा होगा कि स्लो ओवर रेट के कारण प्लेयर्स की मैच फीस को काटा जाता है, क्योंकि हर टीम को अपनी बॉलिंग के ओवर्स का कोटा एक स्पेसिफिक टाइम में पूरा करना होता है। अगर वो ये काम नहीं करते तो उनकी मैच फीस को काटा जाता है। एक ऐसा ही रूल बैटिंग टीम के लिए भी लागू होता है। जी हाँ गाइस, Cricket के रूल नंबर चालीस के अनुसार अगर कोई बैट्समैन डिसमिस होता है यानी आउट होता है तो अगला बैट्समैन पुराने बैट्समैन के आउट होने के बाद तीन मिनट के अंदर अंदर क्रीज पे होना चाहिए, नहीं तो फील्डिंग टीम की अपील करने पर उसे आउट भी करार दिया जा सकता है। और इसी टाइम रूल्स को लेकर आईसीसी ने एक नया रूल बनाया है टी ट्वेंटी आईज के लिए। ये रूल कहता है कि अगर आपने अपनी बॉलिंग के ओवर्स का कोटा नब्बे मिनट के अंदर पूरा नहीं किया तो आपको हर ओवर में एक खिलाड़ी तीस गज के एरिया के अंदर रखना पड़ेगा। तो गाइज है ना फिर अमेजिंग। तो गाइज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आप टाइम की पालना करते हैं कि नहीं। तो चलिए फिर बढ़ते हैं अपने अगले रूल की। Rule number four, fielding captain can recall the dismissed batsman. Ji guys, ये रूल बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर फील्डिंग टीम के कैप्टन को लगता है कि आउट हुआ बैट्समैन अनडिजर्व्ड है या वो उसके डिसमिसल से सेटिस्फाइड नहीं है तो कैप्टन उसे रिकॉल कर सकता है। मतलब कैप्टन उसे बैटिंग के लिए दोबारा बुला सकता है। ऐसा ज्यादातर तब होता है जब कोई बैट्समैन अपनी इंजरी की वजह से रन आउट हो जाता है या फिर वो फील्डिंग टीम के किसी फील्डर से टकरा कर रन आउट हो जाता है। ऐसा एक बार हो चुका है, धोनी ने रिकॉल किया था इयन बेल को। जी गाइज, ये बात है दो हज़ार ग्यारह की, जब India versus England test series चल रही थी। इयन बेल अपनी इंजरी की वजह से रन आउट हो गए थे, तब धोनी ने उनको बैटिंग के लिए वापस बुला लिया था। गाइस मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि धोनी ने ये सही किया या फिर गलत। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट रूल की ओर। Rule number five, Dead ball rule. ये रूल कहता है अगर बैट्समैन द्वारा हिट की गई बॉल ऊपर जाकर स्पाइडर कैम से टकरा जाए तो उस बॉल को डेड बॉल करार दिया जाता है। जी गाइस, उस बॉल को डेड बॉल करार दिया जाता है और वो बॉल फील्डिंग टीम को दोबारा डालनी पड़ती है। तो गाइस, है ना अमेजिंग? तो यही हमारे आज के रूल्स खत्म होते हैं। मैं Cricket के ऐसे ही कुछ और नए नए फैक्ट्स लेकर आता रहूंगा। अगर आप अगर आप उनको देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए, क्योंकि जब भी मैं वीडियो डालूं तो आपको पता चल जाए। तो गाइज, आज के लिए मेरे पास आपके लिए इतना ही। मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए tata, good bye and take care.